हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं Doctor Strange Multiverse of Madness से आ रही बड़ी र्यूमर के बारे में, जिसके हिसाब से इस मूवी के अंदर टोनी स्टार्क्स होने वाले हैं। जी हां, आपने सही सुना, मैंने टोनी स्टार्क नहीं बल्कि स्टार्क्स कहा, क्योंकि इस मूवी के अंदर दो दो टोनी स्टार्क होने वाले हैं। एक के बारे में तो आप जानते ही होंगे जिसको प्ले कर रहे tom cruise, क्योंकि ये खबर बहुत पहले से चलती आ रही है, लेकिन जो दूसरा वाला है वो एक बहुत बड़ा स्पॉइलर होगा अगर ये खबर सही हुई तो। इसीलिए पहले स्पॉइलर वार्निंग इन केस कोई इसके बारे में नहीं जानना चाहता हो। सो मैंने स्पॉइलर वार्निंग दे दिया है। तो अब आते हैं सबसे नए रूमर की ओर, जिसके हिसाब से RDJ as iron man वापस आने वाले हैं MCU के अंदर, जो कि हमें Doctor Strange Multiverse of Madness के अंदर दिखने वाले हैं। लेकिन वो मेन MCU में वापस नहीं आने वाले, बल्कि एक वेरिएंट होंगे tom cruise के वर्जन के जैसे। I know आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, इसीलिए मैं इसको एक्सप्लेन करने वाला हूं। बट उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और रेगुलर व्यूअर है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि आप ऐसे वीडियो सबसे पहले देख पाए। इसके अलावा मैंने बहुत समय से कोई लाइक टारगेट नहीं रखा है, लेकिन सोच रहा हूं कि इस वीडियो को देखने वाले में से कितने आयरन मैन फैंस है उनके बारे में पता लगाने के लिए लाइक टारगेट रख देता हूं। तो अगर आप आयरन मैन के फैन हैं तो लाइक कर दीजिएगा। So without wasting any more time, चलिए डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। सो RDJ as iron man के रिटर्न से पहले एक बार tom cruise वाले आयरन मैन के बारे में जान लेते हैं, जो कि आयरन मैन का वो वर्जन होने वाला है जिसका अल्ट्रॉन बगावत नहीं करता है, उल्टा उसकी बात मानता है। मतलब कि MCU का आयरन मैन जो सपना देखा था कि suit of armour around the world ताकि वो बाहरी खतरों से उसे बचा सके, उसको tom cruise वाला आयरन मैन अपनी दुनिया में सच करता है। प्लस अर्थ को थैनोस से बचाता भी है, जिससे यह भी साबित हो जाता है कि आरडीजे का आयरन मैन जो प्लान बनाया था आयरन लीजन और अल्ट्रॉन का, वो बिल्कुल सही था अगर सब कुछ सही रहता। बट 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 यहाँ एक ट्विस्ट है, और वो ये है कि क्योंकि tom cruise का आयरन मैन आरडीजे के आयरन मैन के जैसे बुरे हालातों से नहीं गुजरा, तो उसके अंदर कुछ बुरे ट्रेट्स आ जाते हैं। बेसिकली वो सुपीरियर आयरन मैन बन जाता है, जो कि हमारे आयरन मैन के ऑपोजिट है। एंड इसी वजह से मुझे लगता है कि आयरन मैन के डार्कर वर्जन के लिए दूसरे एक्टर को जो कास्ट किया गया है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि हम उसको इस तरह एक्सेप्ट नहीं कर पाते। एनीवे सुपीरियर आयरन मैन यानी कि tom cruise वाला आयरन मैन के पास तीन इन्फिनिटी स्टोन्स होने वाले हैं। प्लस जब हमें वो दिखाया जाएगा तो एक सीन में वो थैनोस के कटे हुए सर से बात कर रहा होगा, काइंड ऑफ जैसे नॉर्मन ग्रीन गॉब्लिन से बात करता है स्पाइडरमैन 1 के अंदर। मुझे नहीं मालूम कि पीजी थर्टीन मूवी के अंदर वो लोग इसको किस तरह दिखाएंगे, लेकिन जो खबर आ रही है वो मैं आपको बता दे रहा हूं। इसके आगे भी tom cruise के आयरन मैन के बारे में बहुत कुछ बताया गया है, बट हम उसके बारे में बाद में बात करेंगे, क्योंकि मैं और देर नहीं करना चाहता हूं और डायरेक्ट आरडीजे के आयरन मैन रिटर्न के बारे में बात करना चाहता हूं। सो जैसा कि मैंने बताया कि आरडीजे का आयरन मैन जो हमें Doctor Strange Multiverse of Madness में दिखने वाला है वो असल में MCU iron man का एक वेरिएंट होगा जो कि उनके जैसा दिखता है। बट the twist is, जिस तरह MCU में जब एंड गेम हुआ तो उसमें आयरन मैन मरता है, उसी तरह जिस यूनिवर्स से आरडीजे का आयरन मैन आएगा उस यूनिवर्स में डॉक्टर स्ट्रेंज मरता है। आरडीजे का आयरन मैन हमें मूवी के एंड में दिखेंगे जहां डॉक्टर स्ट्रेंज बाकियों के साथ मिलकर वांडा को रोकते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि Doctor Strange Multiverse of Madness के अंदर वांडा ही मेन विलन होने वाली है, ऐसा सुनने में आ रहा है। र्यूमर्स ये भी सजेस्ट करते हैं कि यहीं से सीक्रेट वॉर्स की कहानी मोशन में सेट होगी। अब यहाँ मैं एक बात पहले बता दूं कि tom cruise के आयरन मैन होने वाले बात को तो कई सारे सोर्सेस ने कहा है, बट आरडीजे के रिटर्न के बारे में सिर्फ एक ही जगह से खबर आई है, तो इसीलिए इसको फेक भी कंसीडर किया जा रहा है। बट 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 जहां से मैं देख रहा हूं कि ये एक पॉसिबिलिटी बन सकती है उनको वापस लाने की। एज सीक्रेट वॉर्स में अलग अलग यूनिवर्स से कैरेक्टर्स उठाकर दंगल किया जाता है, तो ऐसे में अगर मार्वल का फाइनेस्ट कैरेक्टर यानी कि आरडीजे का आयरन मैन ना हो तो उसमें मजा नहीं आएगा, और अगर उसको उसमें डाल रहे हैं तो उसके ऑपोजिट में भी तो कोई होना चाहिए जो उसके जैसा ही हो, और इसीलिए हमें tom cruise का आयरन मैन दिखाया जा रहा है। प्लस इतने शॉर्ट टाइम में tom cruise के आयरन मैन के बारे में इतना कुछ बता दिया जा रहा है और इसको इतना बैडएस दिखाया जा रहा है ताकि वो जब सीक्रेट वॉर्स में हमारे आरडीजे वाले आयरन मैन से भिड़े तो उसमें आरडीजे वाला आयरन मैन उसको हरा के ये साबित करे कि बेहतर कौन है। इसके अलावा एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि जिस यूनिवर्स में डॉक्टर स्ट्रेंज मरे स्नैप करते हुए, उस यूनिवर्स में आयरन मैन सॉर्सरर सुप्रीम बनने चल जाता है, और बाद में जब मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में डॉक्टर स्ट्रेंज दूसरे यूनिवर्स के सॉर्सरर सुप्रीम के लिए दरवाजा खोलते हैं तो उसमें से टोनी आता है जो कि टेक एंड मैजिक दोनों का मास्टर है। जो भी हो, अभी के लिए तो इसको र्यूमर मानकर चलते हैं, और आप क्या इसको सच होते हुए देखना चाहते हैं या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा। आपको क्या लगता है कि आरडीजे को एज आयरन मैन फिर से वापस आना चाहिए या फिर उनकी कहानी जो एंड गेम में खत्म हो गई थी उसको वहीं पे उसी तरह रहने देना चाहिए? मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.